नमस्कार, स्वागत है आपका स्टार्ट Investment में। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक ज़बरदस्त इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। आज ही के दिन यानी कि 3 मई को COMPANY ने BONUS डिक्लेयर कर दिया है वन इंस टू टू का BONUS, और जिसका इंतज़ार था। पहले भी आप लोगों को नोटिफाई किया गया था कि आज के दिन COMPANY जो है BONUS डिक्लेयर कर सकती है और COMPANY ने आज उसकी घोषणा कर दी है। SHAREHOLDER की यहाँ पे LOTTERY लग चुकी है। तो COMPANY की कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आप लोगों को देने वाले हैं। वीडियो को एक बार पॉज करके यहाँ पे आप लोग डिस्क्लेमर को पढ़ लीजिएगा और वीडियो को कम्प्लीटली वॉच कर लीजिएगा। एक चीज़ कहना चाहूँगा मैं आप लोगों से कि केवल BONUS हो, चाहे, चाहे यहाँ पे केवल Dividend हो या स्प्लिट हो, इस तरह की इन्फॉर्मेशन के बेस पे ही आप लोगों को शेयर को बाई या सेल नहीं करना चाहिए। पहले शेयर्स के फंडामेंटल्स जानने चाहिए, बिजनेस जानना चाहिए और उसके बाद ही इस तरह की न्यूज़ के ऊपर बेस्ड कोई डिसीजन आप लोगों को लेना चाहिए। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो में आगे। अब सबसे पहले तो ये bonus shares होते क्या हैं। Bonus shares मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ, bonus shares ऐसे होते हैं जो कि COMPANY इशू करती है। कौन इशू करती है? COMPANY इशू करती है अपने एग्जिस्टिंग SHAREHOLDER को। एग्जिस्टिंग SHAREHOLDER को इशू करती है COMPANY। और किस बेसिस पे? एक रिकॉर्ड डेट डिसाइड की जाती है। रिकॉर्ड डेट के दिन जो भी SHAREHOLDER बुक में जिसका नाम होता है उसको ये शेयर्स दिए जाते हैं। इसके लिए COMPANY एक रेशियो डिसाइड करती है कि किस रेशियो में BONUS दिया जाएगा और सेम वे में किस रेशियो में स्प्लिट दिया जाएगा। अब BONUS क्यों देती है COMPANY, ये आप लोगों को बता देना चाहता हूँ। Based upon the number of shares that shareholders own, so ये मैंने आप लोगों को बता दिया। There are companies accumulated earning, मतलब ये जो these are companies accumulated earnings which are not given out in the forms of dividend, मतलब COMPANY की एक्यूमुलेटेड अर्निंग्स ही ये शेयर होते हैं जो कि डिविडेंड्स के फॉर्म में नहीं दिए जाते हैं, बल्कि but are converted into free shares, आपको फ्री शेयर्स के रूप में ये शेयर्स दिए जाते हैं। लेकिन एक चीज़ ध्यान में रखना, सी एम पी लिख रहा हूँ, करंट मार्केट प्राइस, जिस दिन रिकॉर्ड डेट के दिन या एक्स रिकॉर्ड डेट के दिन, एक्स BONUS डेट के दिन जो शेयर का शेयर प्राइस होता है वो भी सेम रेशियो में डिक्रीज़ हो जाता है। ये आप लोगों को ध्यान में रखने वाली बात है। बाद में कई सारे व्यूअर्स कहते हैं कि हम लोग फंस गए, तो आपको ये ध्यान में रखना चाहिए जिस रेशियो में BONUS मिलता है या स्प्लिट मिलता है उसी रेशियो में करंट मार्केट प्राइस भी नीचे आ जाता है। अब COMPANY के ऊपर आते हैं। सबसे पहले COMPANY का मार्केट कैपिटलाइजेशन 28,941 करोड़ रुपए का COMPANY का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। प्राइस टू अर्निंग रेशियो काफ़ी हाई चल रहा है 127 का, 10 रुपये की फेस वैल्यू वाला शेयर है, यानी कि फ्यूचर में स्प्लिट की संभावनाएँ भी यहाँ पे बनती हुई दिखाई दे रही हैं।
डेट अगर COMPANY के ऊपर देखा जाए तो तीन हज़ार इक्यावन करोड़ रुपए का डेट है और छत्तीस करोड़ रुपए के कैश इक्विवेलेंट COMPANY के पास है। वहीं COMPANY की अगर सेल्स ग्रोथ देखी जाए 2019 और 2020 को कंपेयर किया जाए तो थोड़ा सा माइनस में आई है सेल्स। रिटर्न ऑन इक्विटी साढ़े पाँच प्रतिशत के आसपास, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड साढ़े छः प्रतिशत के आसपास और प्रॉफिट ग्रोथ आप लोग देख सकते हैं साढ़े तीन प्रतिशत की है। तो सारे के सारे फाइनेंशियल आंकड़े केवल इस प्राइस टू अर्निंग रेशियो को छोड़ के अच्छे दिखाई दे रहे हैं। Share holding pattern, share holding pattern company का बहुत खास है क्योंकि एफआईआई ने इस COMPANY में अच्छा खासा माल उठा रखा है, जो कि आप लोग भी देख सकते हैं। यहाँ देख लीजिए, ये बहुत बड़ा हिस्सा जो कि प्रमोटर के पास है, यानी कि प्रमोटर ने अच्छे खासे शेयर्स अपने पास दबा के रखे हुए हैं। एफआईआई के पास 20% के करीब की हिस्सेदारी है। पब्लिक के पास अगर देखे जाए तो साढ़े सात के करीब की हिस्सेदारी, साढ़े सात परसेंट, और डीआईआई के पास लगभग छः प्रतिशत की हिस्सेदारी है। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न इस COMPANY का बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव है और शेयर होल्डिंग पैटर्न हमें ये बताता है कि इतने बड़े जो एनालिस्ट हैं इन्होंने यहाँ पे बाइंग कर रखी है तो COMPANY में कुछ तो अच्छा है, कुछ तो क्वालिटी है। अब COMPANY की सेल्स और ऑपरेटिंग प्रॉफिट, ये चीज़ है, क्योंकि COMPANY की जब सेल्स हो रही होंगी तभी तो प्रॉफिट बनेगा, और जब प्रॉफिट बनेगा तभी तो हम लोगों को भी फ़ायदा होगा, क्योंकि COMPANY का ग्रोथ होगी और COMPANY में लोगों का इंटरेस्ट आएगा कि हाँ भैया ये COMPANY अच्छा काम कर रही है। तो यहाँ देखेंगे 2019 में पाँच हज़ार छः सौ इक्यावन करोड़ रुपए की सेल्स हुई थी, जो कि डिक्रीज़ होके 2020 में हो गई चार हज़ार आठ सौ छिहत्तर करोड़ रुपए की। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 2019 में 1205 करोड़ रुपए का, जो कि दिसंबर 2020 में डिक्रीज होके आठ सौ उनसठ करोड़ रुपए की रह गई। अब ये नेगेटिव पॉइंट है। 2021 के आंकड़े यहाँ पे अपडेट हो जाने चाहिए और जैसे ही हो जाएंगे आप लोगों को नोटिफाई किया जाएगा। यहाँ पे अगर हम लोग देखेंगे शेयर कैपिटल और COMPANY के बोरोविंग, तो 2020 में देखेंगे अगर COMPANY की टोटल रिजर्व्स तो 3,723 करोड़ रुपए के, जो कि 2019 में थे 3,578 करोड़ के और 2018 में थे 2,406 करोड़ के। तो COMPANY के रिजर्व्स इंक्रीज़ हुए हैं, जो कि पॉजिटिव इंडिकेटर है COMPANY के बारे में। लेकिन COMPANY के यहाँ पे अगर आप बोरोविंग देखेंगे, जो कि 2019 में 2,291 करोड़ रुपए के थे, वो डिक्रीज़ होके एक हज़ार नौ सौ चौवन करोड़ रुपए के रह गए हैं और COMPANY ने अच्छा काम किया, अपनी बोरोविंग्स को कम किया है। COMPANY का नाम आप लोगों को बताना चाहूँगा, वरुण बेवरेजेस लिमिटेड। जी हाँ दोस्तों, पेप्सिको के जितने भी प्रोडक्ट हैं इंडिया में, चाहे पेप्सी हो, seven up, Mirinda, Mountain Dew, Tropicana और बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट जो कि पेप्सिको के हैं, बहुत बड़ी COMPANY, इंटरनेशनल COMPANY है पेप्सिको। इंडिया में फ्रेंचाइजी है वरुण बेवरेजेस लिमिटेड के पास और COMPANY बहुत अच्छा काम कर रही है। और 1990 से ही आप लोग देख सकते हैं एसोसिएट इन्होंने किया हुआ है पेप्सिको के साथ। बताना चाहूँगा आप लोगों को, पिज्ज़ा हट है चाहे के एफ सी है, क्रीम बेल है, कोस्टा कॉफ़ी है इंडिया में, ये सभी की फ्रेंचाइजी भी आरजे ग्रुप की इस कंपनी के पास है, वरुण बेवरेजेस के पास। इंडिया के अलावा देख लीजिए कहाँ कहाँ ये कंपनी काम करती है। इंडिया, श्रीलंका, नेपाल, साथ ही साथ मोरक्को, जाम्बिया, जिम्बाब्वे सभी जगह ऑपरेशन कर रही है। आज की डेट में जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो अच्छा खासा उछाल यहाँ पे दिखाई दे रहा है शेयर में, ऑलमोस्ट साढ़े पाँच प्रतिशत का, क्योंकि आप लोगों को बताया आज BONUS डिक्लेयर किया है कंपनी ने, घोषणा कर दी है BONUS की, तो उछाल तो आना स्वाभाविक है। एक हज़ार एक रुपये पे ये शेयर गया हुआ है और फ्यूचर भी कंपनी का ब्राइट है। और पिछले चार से पाँच सालों में अगर आप लोग कंपनी के रिटर्न देखेंगे तो दो सौ इकतालीस प्रतिशत के रिटर्न कंपनी ने दिए हैं। अब मैं आप लोगों को वो डॉक्यूमेंट दिखाना चाहूँगा जिसमें BONUS की घोषणा कंपनी ने की है। तो ये रहा वो डॉक्यूमेंट, देख लीजिए, वरुण बेवरेजेस लिमिटेड, पेप्सिको का लोगो, आरजे ग्रुप का लोगो और डेट देख लीजिए आप लोग, तीन मई 2021। किस किस को ये लेटर लिखा गया है? ये लेटर लिखा गया है एनएसई, बीएसई दोनों को, क्योंकि दोनों जगह कंपनी लिस्टेड है। कंपनी ने अपने यहाँ पे क्या क्या डिक्लेयर किया है? BONUS एक तो डिक्लेयर किया है और साथ ही साथ फाइनेंशियल रिजल्ट्स भी डिक्लेयर किए हैं। मैं आप लोगों को पहले BONUS का रेशियो दिखाना ज़रूर चाहूँगा। BONUS का रेशियो देख लीजिए, कंपनी ने कहा है one equity shares of rupees ten each for every two existing, existing equity shares of rupees ten each held as on a record date, जो कि मैंने आप लोगों को पहले ही बताया था। रिकॉर्ड डेट के दिन जितने भी शेयर आप लोगों के पास होंगे उसी के रेशियो में आप लोगों को BONUS मिलेगा। अगर आपके पास दो शेयर हैं इस कंपनी के तो एक BONUS शेयर आपको फ्री में मिल जाएगा। अगर कंपनी के 200 शेयर हैं आप लोगों के पास तो 100 शेयर आप लोगों को फ्री में मिलेंगे। तो BONUS का रेशियो मैंने आप लोगों को बताया। कंपनी ने अभी रिकॉर्ड डेट डिक्लेयर नहीं की है। रिकॉर्ड डेट जैसी ही कंपनी डिक्लेयर करती है वो भी आप लोगों को बताई जाएगी। अब मैं थोड़ा सा रिजल्ट्स कंपनी के आप लोगों को यहाँ पे दिखाना चाहूँगा। तो यहाँ पे अगर आप लोग रिजल्ट्स देख पा रहे हैं तो टोटल इनकम, ये सबसे पहले टोटल इनकम यहाँ पे अगर आप लोग देखेंगे तो ये देख लीजिए, टोटल इनकम यहाँ पे कंपनी की इकतीस मार्च 2020 को कितनी थी? सत्रह हज़ार दो सौ पैंतालीस करोड़ रुपए की, जो कि इंक्रीज़ हो गई इकतीस मार्च 2021 को कितनी हो गई? बाईस करोड़ सात सौ छप्पन करोड़ रुपए की, सॉरी बाईस हज़ार सात सौ छप्पन करोड़ रुपए की। तो आप लोग देख सकते हैं कि अच्छा खासा इंक्रीज़ यहाँ पे कंपनी की टोटल इनकम में हुआ है। उसके बाद अगर हम लोग देखते हैं कंपनी का नेट प्रॉफिट, तो नेट प्रॉफिट ये देख लीजिए, सेम पीरियड में 600 करोड़ रुपए का था पिछले साल और मार्च 2021 में एक हज़ार तीन सौ सड़सठ करोड़ रुपए का, ऑलमोस्ट डबल से भी ज़्यादा, डबल से भी ज़्यादा कंपनी का जो प्रॉफिट है सेम पीरियड के लिए हो गया है। तो बहुत बड़ी बात है ये अपने आप में। तो कंपनी के रिजल्ट्स आंकड़े बहुत अच्छे आए हैं। कंपनी ने BONUS भी यहाँ पे डिक्लेयर कर दिया है वरुण बेवरेजेस लिमिटेड।
धमाकेदार न्यूज़ और COMPANY ने ज़बरदस्त यहाँ पे BONUS डिक्लेयर कर दिया है वन इंच टू टू का वरुण बेवरेजेस लिमिटेड ने। और साथ ही साथ एक चीज़ कहना चाहूँगा, डिस्क्रिप्शन में तीन लिंक दिए गए हैं, UPSTOX, Zerodha, Angel Broking, तीनों के तीनों डिस्काउंट ब्रोकर हैं और इनके लिंक पे क्लिक कीजिए, अकाउंट ओपन कीजिए, एंजॉय कीजिए तीनों की सर्विसेज। एक चीज़ कहना चाहूँगा मैं आप लोगों से, BONUS के लिए, स्प्लिट, स्प्लिट के लिए और केवल डिविडेंड के लिए BONUS shares को नहीं खरीदना है, फंडामेंटल एनालिसिस जरूर करनी है, देखना है कि फ्यूचर कैसा है। वरुण बेवरेज का फ्यूचर तो मुझे यहाँ से काफ़ी अच्छा दिखाई देता है। साथ ही साथ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बगल में जो बेल के आइकन है उसे प्रेस कर दीजिएगा। इससे होगा क्या कि SHARE MARKET की जो लेटेस्ट अपडेट हैं वो आप लोगों तक पहुंचती रहेंगी और हम लोगों को इंकरेजमेंट मिलेगा अच्छे अच्छे VIDEOS बनाने के लिए। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।